ओम शांती, आज है 30 जन्वरी 2021 की साकार मुरली, पहले सुनते हैं मुरली की मुख्य पॉइंट्स, आज बाबा ने कहा, बच्चे मुझे याद करो तो तुम मेरे पास पहुच जाएंगे, इस समय तुम गुप्त योग की यात्रा पर हो, यही है मुक्ति धाम की सच्ची यात् इस रूहानी सर्विस में तुम अपनी हड़ी हड़ी स्वाहा कर रहे हो, फिर पिछाडी तक फरिस्से बन जाएंगे, वैसे भी फरिस्सों को हड़ी मास नहीं होता, फिर कहा विनाश भी जरूर आना है, इसमें डरने की बात नहीं है, तुम्हारे में जो महवीर होंगे, व पतित पावन बाप, खुद हमको समझा रहे हैं, तो दिल अंदर खुशी होनी चाहिए ना, बाप कहते हैं, बच्चों, विकारों का दान करो, तो ग्रहन उतर जाएगा, अब विकारों में मत जाओ, इन पर जीत पाओ, तुम्हें नर से नारैन बनना है, अगर धारना अच् तो सेकंड में राजाई मिल सकती है, लेकिन जिनकी तकदीर में नहीं है, उनको यह ख्याल में भी नहीं आता, कि हम भी सुखधाम चले, और लास्ट में बाबा ने कहा, जैसे बाबा गुप्त वेश में आकर, तुम्हारा कल्यान कर रहे हैं, ऐसे तुम्हें भी गुप्त व सार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुम्हारी याद की यात्रा बिलकुल ही गुप्त है, तुम बच्चे अभी मुक्ती धाम में जाने की यात्रा कर रहे हो, प्रशन, सोल वतनवासी से सोक्षम वतनवासी फरिस्सा बनने का पुरुशार्थ क्या है? उत्तर, सोक्षम वतनवासी फरिस्सा बनना है, तो रुहानी सर्विस में हड़ी हड़ी स्वाहा करो, बिना हड़ी स्वाहा किये फरिस्सा नहीं बन सकते, क्योंकि फरिस्से बिगर हड़ी मास के होते हैं, इस बेहद की सेवा में धदीची रिशी की तरहे हड़ी हड़ी तब ही व्यक्त से अव्यक्त बनेंगे। गीत धीरसधर मनवा धीरसधर तेरे सुख के दिन आये की आये। ओम शान्ती। वह यात्रा अपने समय पर पूरी होनी है। मुख्य है ही यह यात्रा जिसको तुम्हारे सिवाए और कोई भी नहीं जानते है। यात्रा पर जाना है जरूर और ले जाने वाला पंडा भी चाहिए। इसका नाम ही रखा हुआ है पंडव सेना। अब यात्रा पर है। सुल अड़ाई की कोई बात नहीं है। हर एक बात गुपत है। यात्रा भी बड़ी गुपत है। शास्रों में भी है। बाप कहते हैं मुझे याद करो तो मेरे पास आकर पहुचेंगे। यह यात्रा तो हुई ना? बाप सब शास्त्रों का सार बताते हैं, प्रैक्टिकल में एक्ट में ले आते हैं, हम आत्माओं को यात्रा पर जाना है अपने निर्वान धाम, विचार करो तो समझ सकते हैं, यह है मुक्ति धाम की सची यात्रा, सब चाहते हैं, हम मुक्ति धाम में जाएं, यह यात्रा करने के लिए कोई मुक्ति धाम का राष्टा बताएं, प्रन्तु बाप तो अपने समय पर आपे ही आते हैं, जिस समय को कोई नहीं जानते हैं, बाप आकर समझाते हैं, तो बच्चों को निश्चे होता है, बरोबर यह इह सच्ची यात्रा है, जो गाई हुई है, भगवान ने यह यात्रा सिखाई थी, मन मना भव, मध्या जी भव, यह अक्षर भी तुम्हारे काम के बहुत है, सिर्फ किस ने कहा यह भूल करती है, कहते हैं देह सहित देह के संबंधों को भूल जाओ, इनको ब्रह्मा बाबा को भी देह है, इनको भी समझाने वाला दूसरा है, जिसको अपनी देह नहीं है, वेह बाप है विचित्र, उनको कोई चित्र नहीं है, और तो सबके चित्र है, सारी दुनिया चित्र शाला है, विचित्र और चित्र, अर्थात, जीव और आत्मा का यह मनुष्य स्वरूप बन तो वे है बाप है विचित्र। समझाते हैं मुझे इस चित्र का आधार लेना पड़ता है। विनाश सामने खड़ा था। समझाया जाता है ऐसा हुआ था जबकि स्वर्ग की सापना हुई थी। वे लक्ष्मी नारण का राज्य सापन हुआ था। अभी तुम्हारी बुद्धी में हैं सत्युग था अभी कलियुग हैं। फिर बाप वही बातें समझाते हैं। ऐसा तो कोई कहे ना सके कि मैं परमधाम से आया हूँ तुमको वापिस ले जाने। परमपिता परमात्मा ही कह सकते हैं ब्रह्मा दवारा। और किसके दवारा भी कह नहीं सकते। सुक्षम वतन में हैं ब्रह्मा विश्णू शंकर। ब्रह्मा के लिए भी समझाया है कि वह है अव्यक्त ब्रह्मा और यह है व्यक्त। तुम अभी फरिश्सा बन रहे हो। फरिश्से सुल वतन में नहीं होते। फरिश्सों को हड़ी मास नहीं होता है। यहां इस रुहानी सर्विस में हड़ी आदी सब खलास कर देते हैं। फिर फरिश्से बन जाते हैं। अभी तो हड़ी है ना। यह भी लिखा हुआ है। अपनी हड़ीयां भी सर्विस में दे गोया अपनी हड्डियां खलास करते हैं, सुल वतन से सुक्षम वतनवासी बनना है, यहां हम हड्डी देकर सुक्षम बन जाते हैं, इस सर्विस में सब स्वाहा करना है, याद में रहते रहते हम फरिश से बन जाएंगे, यह भी गाया हुआ है मिर्वा मौत मलुका शिकार, मलुक फरिश से को कहा जाता है, तुम मनुष्य से फरिश से बनते हो, तुमको देवता नहीं कह सकते, यहां तो तुमको शरीर है ना, सुक्षम वतन का वर्णन अभी होता है, योग में रहे फिर फरिश से बन जाते हैं, पिछाडी में तुम फरिश से बन जाएंगे, तुम उनको सब साक्षतकार होगा और खुशी होगी। मनुश्य तो सब काल का शिकार हो जाएंगे। तुम्हारे में जो महवीर हैं वे तो अडोल रहेंगे। बाकी क्या-क्या होता रहेगा। विनाश की सीन तो होनी है ना। अरजुन को विनाश का साक्षतकार हुआ। एक पहले पहले बाबा को भी विनाश का साक्षतकार हुआ। उसमें ज्यान तो कुछ था नहीं। देखा सृष्टी का विनाश हो रहा है। फिर चतुर्भुज का साक्षतकार हुआ। समझने लगे ये तो अच्छा है। विनाश के बाद हम विश्व के मालिक बनते हैं। तो अभी यह दुनिया नहीं जानती कि विनाश सो अच्छा है ना, पीस के लिए प्रियतन करते हैं, परंतु आखरीन विनाश सो होना ही है, याद करते हैं पतित पावन आओ, तो बाप आएंगे जरूर, आकर पावन दुनिया स्थापन करेंगे, जिसमें हम राजाई करेंगे, य यह तो अच्छा है ना, पतित पावन को क्यों याद करते हैं, क्योंकि दुख है, पावन दुनिया में देवताएं हैं, पतित दुनिया में तो देवताओं के पहर आ नहीं सकते, तो जरूर पतित दुनिया का विनाश होना चाहिए, गाया हुआ भी है, महा विनाश हुआ, उसके बाद क्या होता है? एक धर्म की स्थापना. सो तो ऐसे होगी ना? यहां से राज योग सीखेंगे. विनाश होगा, बाकी भारत में कौन बचेगा? जो राज योग सीखते हैं, नौलेज देते हैं, वही बचेंगे. विनाश सो सबका होना है. इसमें डरने की बात नहीं. पतित पावन को बुलाते हैं, जबकी वह आते हैं, तो खुशी होनी चाहिए ना? बाप कहते हैं, विकारों में मत जाओ. इन विकारों पर जीत पाओ. वह दान दे दो, तो ग्रहन छुटे. भारत का ग्रहन छुटता जरूर है. काले से गोरा बनना है. सत्युग में पवित्र देवताएं थे. वह जरूर यहां बने होंगे. तुम जानते हो, हम श्रीमत से निर्विकारी बनते हैं. भगवान वाच, यह है गुप्त. श्रीमत पर चलकर, तुम बादशाही पाते हो. बाब कहते हैं, तुमको नर्श से नाराइन बनना है. सेकिंड में राजाई मिल सकती है. शुरू में बच्चियां चार-पांच दिन भी बैकुंठ में जाकर रहती थी. शुबाबा आकर बच्चों को बैकुंठ का भी साक्षतकार कराते थे. देवताईं आते थे. कितना मानशान से. तो बच्चों को दिल अंदर लगता है. बरोबर गुप्त वेश में आने वाला बाप हमको समझा रहे हैं. ब्रह्मा तन में आते हैं. ब्रह्मा का तन तो यहां चाहिए ना. प्रजापिता ब्रह्मा दवारा सापना. अच्छा ब्रह्मा का नाम कभी सुना है? प्रजापिता तो है ना? हम सब उनके आकर बने हैं. जरूर आगे भी बने थे. ब्रह्मा दवारा सापना, तो साथ में ब्रह्मन भी चाहिए. बाप ब्रह्मा दवारा किसको समझाते हैं? शुद्रों को तो नहीं समझाएंगे यह है ब्रह्मा मुख वन्शावली ब्रह्मन शुबाबा ने ब्रह्मा दवारा हमको अपना बनाया है ब्रह्मा कुमार कुमारिया कितने धेर हैं कितने सेंटर्स हैं सब में ब्रह्मा कुमारिया पढ़ाती हैं यहां हमको दादे का वर्सा मिलता है भगवानु आज तुमको राजयोग सिखाता हूँ वह निराकार होने कारण इनके शरीर का आधार लेकर हमको नौलिज सुनाते हैं प्रजापिता के तो सब बच्चे होंगे ना हम हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारिया श्यू बाबा है दादा उन्होंने यह लक्ष्मी नारेण दोनों स्वर्ग के मालिक है ना भगवान तो एक उच्च ते उच्च निराकार ही है बच्चों को धारणा बड़ी अच्छी होनी चाहिए पहले पहले समझाओ दो बाप है भगती मार्ग में स्वर्ग में है एक बाप पारलोकिक बाप दवारा बाद अश्य ही मिल गई फिर याद क्यों करेंगे दुख है ही नहीं जो याद करना पड़े गाते हैं दुख हरता सुख करता वे अभी की बात है जो पास्ट हो जाता है उनका गायन होता है महीमा है एक की वे एक बाप ही आकर पतितों को पावन बनाते हैं मनुश्य थोड़े ही सम वे तो पास्ट की कथा बैठ लिखते हैं तुम अभी समझ से हो बरोबर बाप ने राज्योग सिखाया जिससे बादशाही मिली चुरासी का चक्र लगाया अभी फिर हम पढ़ रहे हैं फिर 21 जनम राज्ये करेंगे ऐसे देवता बनेंगे ऐसे कल्प पहले बने थे समझ से हो हमने पूरा चुरासी जनमों का चक्र लगाया अब फिर सत्युक तुरेता में जाएंगे तब तो बाप पूछते हैं आगे कितने बार मिले हो यह practical बात है ना नया भी कोई सुने तो समझेंगे चुरासी का चक्र तो जरूर है जो पहले वाले होंगे उनका ही चक्र पूरा हुआ होगा बुद्धी से काम लेना है इस मकान में इस ड्रेस में बाबा हम आपसे अनेक बार मिलते हैं और मिलते रहेंगे पतित से पावन पावन से पतित होते ही आए हैं कोई चीज सदैव नई ही रहे यह तो हो नहीं सकता पुरानी जरूर बनती है हर चीज सतो रजो तमो में आती है अभी तुम बच्चे जानते हो नई दुनिया आ रही है उसको स्वर्ग कहा जाता है यह है नर्क वेह है पावन दुनिया बहुत पुकारते हैं हे पतित पावन हमको आकर पावन बनाओ क्योंकि दुख जास्ती होता है ना प्रन्तु यह समझ से नहीं कि हम ही पुज्य थे फिर पुजारी बने हैं द्वापर में पुजारी बने अनेक धर्म होते गए बरोबर पतित से पावन पावन से पतित होते आए हैं भारत के उपर ही खेल हैं तुम बच्चों को अब तुम शिव जयनती मनाते हो बाकी और कोई शिव को तो जानते ही नहीं हैं हम जानते हैं बरोबर हमको राजयोग सिखलाते हैं ब्रह्मादवारा स्वर्ग की सापना हो रही है जरूर जो योग सीखेंगे सापना करेंगे वही फिर राज्य भाग्ये पाएंगे हम कहते हैं बरोबर हम कल्प कल्प बाप से यह राजयोग सीखे हैं बाब ने समझाया है अभी यह 84 जनमों का चक्र पूरा होता है फिर नया चक्र लगाना है चक्र को तो जानना चहिए न भल यह चित्र ना हो तो भी तुम संझा सकते हो यह तो बिलकुल सहज बात है बरोबर भारत स्वर्ग था अब नर्क है सिर्फ वह लोग समझ से है कलियुग अजुन बच्चा है तुम कहते हो यह तो कलियुग का अंत है चकर पूरा होता है बाप समझाते है मैं आता हूँ पतित दुनिया को पावन बनाने तुम जानते हो हमको पावन दुनिया में जाना है तुम मुक्ती जीवन मुक्ती धाम, शान्ती धाम, सुख धाम और दुख धाम को भी समझ से हो प्रन्तु तकदीर में नहीं है तो फिर यह ख्याल नहीं करते कि क्यों न हम सुख धाम में जाएं बरोबर हम आत्माओं का घर व वहां आत्मा को और्गंस न होने कारण कुछ बोलती नहीं है, शान्ती वहां सबको मिलती है, सत्युग में है एक धर्म, ये अनादी अविनाशी, वर्ल्ड ड्रामा है, जो चक्र लगाता ही रहता है, आत्मा कभी विनाश नहीं होती है, शान्ती धाम में भी थोड़ा समय ठेहर नहीं पड़े, ये बहुत समझ की बाते हैं, कलियुक है दुख धाम, कितने अनेक धर्म है, कितना हंगामा है, जब बिलकुल दुख धाम होता है, तब ही बाप आते हैं, दुख धाम के बाद है, फुल सुख धाम, शान्ती धाम से हम आ मैं संपूर्ण निर्विकारी यहां है संपूर्ण विकारी यह समझाना तो बहुत सहज है ना हिंमत चाहिए कहां भी जाकर समझाओं यह भी लिखा हुआ है हनुमान सत्संग में पीछे जुतियों में जाकर बैठता था तो महवीर जो होंगे वे कहां भी जाकर युक्ती से सुनेंगे, देखें क्या बोलते हैं, तुम ड्रेस बदल कर कहां भी जा सकते हो, उनका कल्यान करने, बाबा भी गुप्त वेश में तुम्हारा कल्यान कर रहे है न, मंदिरों में कहां भी निमंत्रण मिलता है तो जाकर समझाना है दिन प्रति दिन तुम होश्यार होते जाते हो सबको बाप का परीचे तो देना ही है प्रायल करनी होती है यह तो गाया हुआ है पिछाडी में सन्यासी राजाएं आदी आए राजा जनक को सेकिन में जीवन मुक्ति मिले वह फिर जाकर त्रेता में अनुजनक बना अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुआनी बाप की रुआनी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्ये सार पहली पोइंट अंतिम विनाश की सीन देखने के लिए अपनी स्थिती महवीर जैसी निर्भय अडोल बनानी है गुप्त याद की यात्रा में रहना है दूसरी पॉइंट अव्यक्त वतनवासी फरिस्था बनने के लिए बेहद सेवा में धदीची रिशी की तरहे अपनी हड़ी हड़ी स्वाह करनी है वर्दान एकांत और अंतर मुखता के अभ्यास दवारा स्विम को अनुभवों से संपन्न बनाने वाले माया जीत भव एकांत और अंतर मुखता के अभ्यास दवारा स्विम को अनुभवों से संपन्न बनाने वाले माया जीत भव नौलेज़फुल के साथ पावरफुल अर्थात अनुभवी मूर्थ बनने के लिए एकांत वासी और अंतर मुखी बनो डगमग होने का कारण है अनुभव की कमे इसलिए सिर्फ समझने समझाने वाले या मनन मूर्थ नहीं बनो एकांत वासी बन हर पॉइंट के अनुभवी बनो तो किसी भी प्रकार के धोखे से दुख वद्दुविधा से बच जाएंगे किसका बच्चा हूं क्या प्राप्ती है इस पहले पाठ का अनुभव कर लिया तो माया जीत सहज ही हो जाएंगे स्लोगन जिम्मेवारी संभालते हुए डबल लाइट रहने वाले ही बाप के समी पुरतन है अच्छा ओम शान्ती और आज की विशेस क्लास सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें अच्छा